700 किलोमीटर से ज़्यादा की range, powerful 320 horse power, all wheel drive, fully feature loaded, 70 lakh रुपए में ऑन रोड। ये किसी भी फीचर लोडेड कार के लिए अच्छी प्राइस और अच्छा ओवरऑल मिश्रण है। बट ये सब चीज़ें नहीं है जो Kia EV6 को इतनी Special गाड़ी बनाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आपका आज के video में, जहां पे मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे Kia EV6 जो है वो एक Special कार है। सबसे पहली और सबसे बड़ी चीज़ जो है इस गाड़ी के बारे में है डिज़ाइन। इस गाड़ी को ना सिर्फ लुक्स के मामले में बेहद ही सुंदर बनाया गया है, बल्कि एरोडायनेमिक्स जो है उसका भी खास ख्याल रखा गया है डिज़ाइन में। 0.28 की ड्रैग कोफिशिएंट जो है वो इस गाड़ी की है, जो कि इसकी ओवरऑल रेंज वगैरह को बढ़ाती है। बट उन सब चीज़ों के बावजूद सुंदर सुंदर एलिमेंट जो है उसमें कोई भी कमी नहीं रखी गई है। रियर एंड जो है वो मेरा फेवरेट है, क्या ज़बरदस्त लगती है ये गाड़ी, स्पेशली जब नाइट में सारे लैंप्स जलते हैं उसके बाद तो मज़ा आ जाता है। अब ड्राइव रेंज, बैटरीज वगैरह पे मैं बाद में आऊँगा, सबसे पहले इंटीरियर को देखते हैं। क्या सुंदर इंटीरियर जो है वो गाड़ी का ओवरऑल है, क्या ज़बरदस्त लेआउट है, जो कलर का सिलेक्शन है, जो मटेरियल का सिलेक्शन अलग-अलग जगहों पे, चाहे स्टीयरिंग पे हो, डैश पे हो, कहीं पे भी हो, बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो ओवरऑल लगता है। स्क्रीन्स की बात करें, टेक्नोलॉजी की बात करें, दो बड़ी स्क्रीन यहाँ दी गई है। जितनी बड़ी स्क्रीन एमआईडी की है उतनी बड़ी स्क्रीन जो है आपके पास में इंफोटेनमेंट की है। एमआईडी जो है वो बेहद सारी इन्फॉर्मेशन दिखाता है, आपका रीजनरेशन लेवल दिखाता है, रेंज दिखाता है, नेविगेशन जो है उसमें रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दिखाता है, कार की काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो भी रेलेवेंट होती है वो दिखाता है। यहाँ पे आपके पास में इंफोटेनमेंट स्क्रीन जो कि एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, उसके बाद में इनबिल्ट नेविगेशन वगैरह से भी लोडेड है और कार की ऑलमोस्ट सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको जाननी हो वो सब की सब जो है आपको इसके अंदर जो है मिल जाएगी। बहुत ही ज़बरदस्त डिस्प्ले है, बहुत ही अच्छा रेजोल्यूशन उसका है। इनफैक्ट अगर आप लोअर एरिया में आओगे तो यहाँ पे जो एम्बिएंट लाइटिंग रन करती है थ्रू आउट, या फिर ये जो एसी या क्लाइमेट कंट्रोल के ओवरऑल नॉब्स है, दो नॉब्स दिए गए इंपॉर्टेंट चीज़ों के लिए। उसके बाद में आप जो है स्विच करके बाकी सारी चीज़ें भी शॉर्टकट्स जो है वो अपने आप यहाँ ढूंढ सकते हैं। यहाँ पे नीचे अगर आप आओगे थोड़ा सा तो इस ब्रश एल्यूमिनियम फिनिश के जस्ट आगे यहाँ पे आपको जो है कूल्ड सीट्स, मतलब वेंटिलेटेड सीट्स और हीटेड सीट, उसके साथ में हीटेड स्टीयरिंग जो है उसका ऑप्शन मिलता है। दोनों पैसेंजर और को पैसेंजर जो है उनके कंट्रोल्स आपको यहीं मिल जाते हैं। एक नीट लाइट जो है यहाँ पे रन करती है, एम्बिएंट लाइट बेहद ही सुंदर लगती है। रात में जब भी ये गाड़ी आप देखोगे आपको हर बार इसकी एम्बिएंट लाइटिंग जो है उसकी, उसके बारे में अच्छा फील होने लगेगा। ईवी लिखा हुआ बटन है जो कि एक्चुअली गाड़ी स्टार्ट करने के लिए आपको बटन दिया गया है। ना सिर्फ वो, यहाँ पे ये जो रोटेट होने वाला नॉब दिया गया है ड्राइव सिलेक्शन के लिए, वो भी ज़बरदस्त लगता है। वायरलेस चार्जिंग, रबराइज पैड है, जब भी जलता है तो बहुत ही अच्छी लाइट जो है वायरलेस चार्जिंग के यहाँ पे आती है, वो सुंदर लगती है। कप होल्डर और बहुत बड़ा कभी स्पेस जो है वो भी आपके पास में यहाँ पे नीचे दिया गया है। ऑटो होल्ड पार्किंग कैमरा जो उसके लिए शॉर्टकट यहाँ दिया गया है। ऑटो होल्ड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है।
जिस भी ऑटोमेटिक या इलेक्ट्रिक गाड़ी में ऑटो होल्ड फंक्शन नहीं है। आप ट्रस्ट मी, एक बार चला लोगे तो उसके बाद में आप जो है इस फंक्शन की सबसे ज़्यादा अहमियत तभी समझोगे। Now see this HUD। अब ये कोई आम HUD नहीं है। दो खास चीज़ें इसके बारे में। पहला, ये वो एक चीप फ्लैप, प्लास्टिक फ्लैप पे प्रोजेक्ट होने वाली स्क्रीन टाइप जैसी चीज़ नहीं है। प्रॉपर यहाँ पे HUD दिखी है जो इस मिरर जो है उस पर आके रिफ्लेक्ट होती है और बहुत ही बढ़िया इन्फॉर्मेशन आपको दिखाती है। दूसरा है AR, augmented reality based ये स्क्रीन है। कई चीज़ें, हैजार्ड्स, टर्न, सिग्नल्स, हर एक चीज़ इतना क्लियर तरीके से डिस्प्ले होती है जैसा लगता है कि सामने एक और स्क्रीन रख दी गई हो। But at the same time किसी भी तरीके से व्यू जो है पीछे का, यानी कि मेरे पीछे का, बट आप जब ड्राइवर सीट पे हो तो आपके सामने का वो हैम्पर नहीं होता है। अब कुछ क्वर्की फीचर्स बताता हूँ मैं आपको। यहाँ पे सीट के नीचे एक प्रॉपर 16 एम्प का सॉकेट दिया गया है, एसी पावर आउटपुट वाला, जिससे आप लैपटॉप वगैरह कुछ भी डिवाइसेस जो है ऑन the go charge कर सकते हो, ऑन द गो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। इमेजिन आप कहीं जा रहे हो, आपको फटाफट कुछ काम करना है, लैपटॉप डिस्चार्ज, कोई दिक्कत नहीं, आप उसको प्रॉपरली चार्ज जो है वो कर सकते हो। बट ये तो ऑन द गो वाली बात हुई। जब गाड़ी खड़ी हो तो आप भैया टीवी चला सकते हो। जी हाँ, आप बोलोगे क्या बोल रहा हूँ मैं, टीवी चला सकते हो? यस, इस गाड़ी में एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर आता है जो कि आपने शायद ही कहीं जो है देखा होगा। अभी तक वो ऐसा मेन स्ट्रीम नहीं हुआ है, कई गाड़ियों में नहीं आता है, बट हो सकता है इन फ्यूचर electric cars के साथ में मेन स्ट्रीम हो जाए। बट यहाँ आपको मिलता है, क्या है, एक डिवाइस है मेरे पास में जो कि है वी टू एल अडेप्टर उसको कहा जाता है। वी टू एल का मतलब है व्हीकल टू लोड। ये सिंपल सा डिवाइस जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये डिवाइस जो है इसमें आप कुछ भी चीज़ प्लग कर सकते हैं। इस गाड़ी की मैसिव 77.4 किलोवाट आवर की बैटरी पैक जो है उससे आप जूस बाहर भी निकाल सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पे सिंपली आप गाड़ी के चार्जिंग पोर्ट में जो है इसको प्लग करिए और उसके बाद में जो है यहाँ पे ये चालू हो जाएगा। यहाँ पे लाइट जल चुकी है। अब आप जो है इसमें टीवी लगा सकते हो या कुछ भी और चीज़ें up to 3.2 kilowatt, let's say कुछ अदर कोई गाड़ी चार्ज करनी है वो चार्ज कर सकते हो। बत्तीस सौ किलोवाट में बहुत सारे अप्लायंसेस भी आ जाते हैं, माइक्रोवेव हुआ, कुछ आपका किसी तरीके का ओवन हुआ, वो सब चीज़ें आप पिकनिक स्पॉट ले जाकर कर सकते हो। टीवी आपको प्रैक्टिकल नहीं लग रहा होगा, I know, but imagine करिए आप कहीं पिकनिक पे गए हुए हैं, बढ़िया खाना वाना आपने बनाया, एक प्रोजेक्टर लगाया हुआ है, एक स्पीकर है, हर एक चीज़ को पावर इसी से मिल रही है, चेयर्स लगाई है और आराम से इंजॉय कर रहे हो, बनाना माहौल। फिर आती है वो चीज़ जो इसको बाकी गाड़ियों से या बाकी किया कार से अलग बनाती है, fun of driving it. 324 PS power और 605 न्यूटन मीटर का टॉर्क, ये सब कुछ आपको ऑल व्हील्स में ज़्यादा है और साथ ही में आपको 0 टू 100 5.4 सेकेंड्स में होता है। Very very fast. Multiple drive mode, I will put in sport mode and car goes zoop. बहुत ही फास्ट, एक हल्की सी साउंड भी स्पोर्ट मोड में आती रहती है। वेरी वेरी अमेजिंग। ये गाड़ी चलाने में बेहद मज़ा आता है। उसका रीज़न ये भी है कि हमारे रोड कंडीशंस के हिसाब से ये गाड़ी जो है उसकी राइड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है।
जो ओवरऑल टायर की साइज़ दी गई है, जिस तरीके से ये बम्प से निकलती है, काफ़ी कंफर्टेबली गाड़ी जा सकती है। और साथ ही में आपको जो इलेक्ट्रिक का रश है वो तो भैया फील होता ही है।
Then comes many small things which can only be felt when you have driven other electric cars. जैसे कि एक कार स्मूथ है कई तरीकों से। I pedal works flawlessly. Various drive modes are actually making good difference in terms of pedal response, overall way of your driving. और चार्जिंग जो है वो फास्ट के साथ साथ सीमलेस भी है। कभी भी कोई इशू हमने फेस नहीं किया even with 350 kilowatt charger. हर एक चीज़ जो गाड़ी में दी गई है उसके साथ क्वालिटी अटैच्ड है।
और फिर safety, air bag, A B S, E B D, E S P, A D A S, smart cruise control, adaptive cruise control, हर एक चीज़ जो आप सोच सकते हो इस गाड़ी में दी गई है सेफ्टी के मामले में। एन कैप रेटिंग्स जो है इस गाड़ी की वो भी ज़बरदस्त है। और ये गाड़ी जो है ओवरऑल फील जो है गाड़ी का, जिस भी तरीके से हम अदरवाइज़ चेक करते हैं, जो दरवाज़ों की साउंड हो या ओवरऑल गाड़ी का जो मेटल है उसकी साउंड हो, उस मामले में भी बेहतरीन फील होती है। सो है ना Kia EV6 एक Special कार जो कि आपको ये सब कुछ चीज़ें ऑफर करती है और उसके बावजूद एक यूनिक कार सड़कों पे हमेशा से रहेगी। Not just because of its looks and design, बल्कि there is a limitation of how many Kia EV6 can be sold. तो हमेशा ये गाड़ी जो है जब भी किसी को दिखेगी तो एक नज़र ये ज़रूर देखेगा ये कौन सी गाड़ी है जो सुंदर लग रही है, जो मैं ज़्यादा देख नहीं रहा हूँ कहाँ पे, या even if they know, I am sure मेरे एक्सपीरियंस है कि रियर एंड देख के वो हमेशा खुश हो जाएंगे, क्या ज़बरदस्त लगती है ये गाड़ी जाती हुई। बट एनीवे फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई, पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। अगली वीडियो तक के लिए दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।